हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू शिवा लर्निंग फॉर मोर अपडेट्स लोग इंट वर वेबसाइट www.shivalearning.in तो फ्रेंड्स इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे पता करें एम्स का जो हमने application form भर दिया है basic registration कर दिया है वो accepted है है तो इस पर मैं मैं शुरुआत से काफ़ी वीडियो बनाता हुआ रहा हुए एम्स को लेके कि आपके correction चालो गई है आपके basic registration खता होने वाले है सारी मैं वीडियो आपको अपडेट करता हूं मैं पहले से आ रहा था तो मैं मैंने इस पर भी एक वीडियो बनाए थी कि आप करेक्शन कर सकते हैं 17 से 22 तारीक तक तो अगर आपने अपनी करेक्शन कर दिये तो बहुत अच्छी बात है और अब पता कैसे चलेगा कि हमारे जो फॉर्म है वो एकसेप्टिट है रिजेक्टि इस तारीक यानि कि कल आपको पता चलेएगा कि फॉर्म आपका एकसेप्टिट है या रिजेक्टिट है इसमें सारी डेट्स लिखी है इसमें बेसिक रिजेश्टेशन स्टार्ट कफसे हुआ कब क्लोज हुआ एकस्टेंड डेट उसकी और जो करेक्शन करनी थी 17 से 22 ते व आपको पता चले जाएगा कि आपका बेसिक रिजेश्टेशन फॉर्म एकसेप्टिट है और देन उसके बाद आप अपना अपना प्रोस्पेक्ट अप्लोड उनका प्रोस्पेक्ट अप्लोड जो भी होगा उसके बाद जनरेट कर सकते हैं अपना कोड 39 तारिक से और देन कार्ड उसके बाद वेबसाइट पर 15 माई को आजाएंगे मैं फाइनल रिजिटेशन कैसे करना है इसके भी वीडियो अपने इस चैनल पर डाल दूँआ तो मेक शूर यूह सब्सक्राइब तो आर चैनल और साथी मैं आपको साई अपडेट आती रहेंगी तो ऐसी अपडे और उसके लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रीस प्रेस कर दीजे ताक कि कोई भी अपडेट आती तो आपके फोन पर नोडिविगेशन आ जाए और आपको पता चल जाए तो मिलते हैं नई वीडियो में ऐसी नई ने जानकारियों के साथ तब तक के लि नमस्कार